दोस्तो चैरी मांसोन और गर्मियों का फल है यह खटा मीटा फल खाने में जितना टेस्टी होता है सेटले उतना ही फाइदबन आ है इसमें पाई जाने वाले कार्बो हाइडरेट विटामिन A, विटामिन B और विटामिन C, बेटेक बीटा कैरोटिन, कैल्शियम, लोहा, श्रीर को सोस्त रखने काम करते हैं इन पोशक तत्वों की वज़य से ही चैरी को सुफरफूर्ड की श्रेणि में रखा जाता है यही पोशक कई प्रवलों को दूर करने मदद करता है अगर आप हर रोज स्रफ एक चैरी खाते हैं तो कई विमार से बस सकते हैं चैरी में विटामिन A की भड़पूर मात्रा पाई जाती है इसको खाने से आँखों से संबंदी समस्या नहीं होती जिन लोगों को मोधिया बिंद की समस्या हो उनको रोजाना चैरी खाने चाहिए चैरी में याददास्त बढ़ाने वाले गुन पाई जाती है जिन लोगों या चीजे भोलने लगती हैं, उनके लिए चैरी खाना बहुत ही फाइदेमन्द है। चैरी में मेलाटोनिन की बहुत मात्रा होती है, जो निद्रा किस मसेश्चर कारा दिलाती है। रोजाना सुभे शाम एक गिलाश चैरी का जूस पेने से अच्छी निदाने लगती है। आज कर बहुत से लोगों को हाथों पैरों की हड्यों में दर्द होने या हड्यों से संबंदे कई प्रवर्णस होने लगती है। हड्यों की समस्या से रहात पाने के लिए रोज चैरी का सेवन करेंगे। चैरी में आइरन, मैगनीज, जिंक, पोटेशियम आदे कई पोश्टिक तत्व पाई जाते हैं। इसके साथ ही इसे बीटा कैरोटें तत्व भी होता है जो दिल की बिमारी को दूर करने मदद करता है। चैरी में मुझूर एंटी आक्सिडेंट्स श्रीर को रोगों से लगने की शक्ति देते हैं। इसके साथ ही चैरी में फिनोनिक आसिड और फिलेवर नाइड्स भी होता है जो कैंसर जैसे गंबिर बिमारियों के उत्तकों को बढ़ने से रोकते हैं। जो लोग अपना वजन कम करने चाहते हैं उनके लिए चैरी किसी और शाथी से कम नहीं है। चैरी में वसा की मात्रा बहुत कम पाई जाती है। इसके साथ ही 70% पानी होता है। जो घोलन शील फाइबर के लिए अच्छा है। रोजाना चैरी खाने से वजन कंट्रॉल करते रहने में और साथी 5-10 तंतर में मजबूत करने मदद मिलती है। दोस्तों क्योंकि चैरी में पोटेशिम की मात्रा होती है जो श्रीर में स्थित्सोडियों की मात्रा को कम कर देता है। इस वज़े श्रीर का अरक्त चाप सम्मानने हो जाता है और इसी के साथ कॉलिस्ट्रों का स्थर भी कंट्रॉल में रहता है। रोजाना चैरी खान से डायविडिज की समसे सिराथ पाई जा सकती है। चैरी में पाई जाने वाले गुल चैरे के रंगत को साफ करने के साथ ही शरीर से इंसुलन की मात्रा को कम करके डायविडिज के स्तर को कम करते हैं। तबचा को सोफ्ट बनाने और रंगत निखारने के लिए चेरी खाएं, आप चाहितो चेरी का पेष्ट बना करें भी चेरी पर लगा सकते हैं, चेरी के पेष्ट को नियमत रूप से चेरी पर लगाने से मृतिकोश्काई हट जाती है, डेड सेल्स हटने से चेरे पर निखार लगता है, तो दोस्तों यह थे चेरी खाने के फायदे, उमीद आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी, तो परे दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जूर कीजिएगा, ताकि वो भी इसका फायदा उठा सके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, आगे अभी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवत की जानकारी आपके साथ सांजा करते रहेंगे, तो जुड़े रहे हैं मेडिय अपदेर्स के साथ, नमशकार, धन्यवाद